हेलो डियर स्टूडेंट, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? आई होप कि आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आइए आज हम देखते हैं तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण से क्या important question. देखिए ये जो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ मेंडलीफ की आवर्त सारणी तथा आधुनिक आवर्त सारणी। आधुनिक आवर्त सारणी को हम मोजले की सारणी भी कहते हैं। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी के नियम जो थे उसे बताने वाला हूँ और आधुनिक आवर्त सारणी का नियम बताने वाला हूँ। ठीक है, आप लोग अपने बुक में देख सकते हैं, एनसीईआरटी बुक में वेरी इंपॉर्टेंट है ये। ये क्वेश्चन दोस्तों देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी नियम लिखिए। जो आधुनिक आवर्त सारणी का नियम है कितनी बार पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए 2009, 2011, 2013, 2015, 2016, 2017। इसलिए मैं आप लोगों को दोनों नियम बताने वाला हूं, आधुनिक आवर्त सारणी तथा मेंडलीफ आवर्त सारणी। तो आइए हम देख लेते हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी क्या है, आधुनिक आवर्त सारणी का नियम क्या है। तो डियर स्टूडेंट, चैनल पर नए आए हों तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि मैं अच्छे से अच्छे वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर सकूं। मेंडलीफ की आवर्त सारणी, इस नियम के अनुसार जो मेंडलीफ ने नियम दिया था उस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। देखिए जो तत्व हैं, कोई तत्व ले लीजिए, तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण जो उनके फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं एंड केमिकल प्रॉपर्टीज, उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। किसके? परमाणु भारों के आवर्तित फलन होते हैं। इतना इतना सरल है ये दोनों नियम कि आप लोग इन दोनों नियम की सहायता से दोनों नियम आसानी से याद कर सकते हैं। ठीक है, देखिए क्या कहना है इन नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। क्या होते हैं? आवर्ती फलन होते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को ऐसे याद रखना है कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में जो तत्वों के परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, जो तत्व हैं वो परमाणु भारों के आवर्तित फलन होते हैं। अब आइए हम आधुनिक आवर्त सारणी देखते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी के अंतर्गत क्या पढ़ना है, ठीक उसी का उल्टा है थोड़ा सा यार, परमाणु क्रमांक परमाणु भार, ठीक है, इतना ही उल्टा है परमाणु क्रमांक और परमाणु भार का। तो परमाणु क्रमांक एवं परमाणु भार का, दोस्तों एक बात आप लोगों को कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देना है कि सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है और परमाणु भार कितना होता है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दीजिए। ठीक है, आप लोग देंगे मैं उसे लाइक करूंगा और रिप्लाई जरूर करूंगा। आधुनिक आवर्त सारणी, इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। देखिए भाई, मेंडलीफ ने बताया था कि जो तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण हैं किसके आवर्ती फलन होते हैं, परमाणु भार की। अब परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं और इन्होंने बताया कि परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। जैसे दोस्तों मेंडलीफ की आवर्त सारणी में उस, उन्होंने ज़्यादा परमाणु भार को योगदान दिया, परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। और इनके जो आधुनिक आवर्त सारणी, जो मोजले की आवर्त सारणी थी, उन्हीं को संशोधित करके देखिए इन्होंने बताया कि जो तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण हैं परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब जैसे आप लोग ले लीजिए कुछ भी, मैंने ले लिया एक, हाइड्रोजन का एक परमाणु क्रमांक होता है, ठीक है, एक परमाणु भार होता है, ठीक है। अब देखिए जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी के अनुसार जो तत्वों के ये भौतिक, ठीक है, भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं और मोजले के उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। ठीक है, इतना ही अंतर है कि वो जो आधुनिक आवर्त सारणी है इस नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं और मेंडलीफ ने कहा था कि इन नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। बस इतना ही बदलाव है कि परमाणु क्रमांक के स्थान पर परमाणु भार कर देना है। ठीक है, तो I hope कि आप लोगों को दोनों नियम समझ में आ गए होंगे। अगर दोनों नियम समझ में आ गया हो तो बहुत ही अच्छा है, अगर आप भी ना आया हो तो वीडियो को दोबारा देख के समझ लीजिए। ठीक है, क्योंकि नियम ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके केमिस्ट्री के लिए। दो नंबर के लिए एक नियम, अगर दोनों आता है तो चार नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो नया नया वीडियो भेजूं आपके पास सबसे पहले पहुंचे। ठीक है, तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।